हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो व्यूवर्स वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल kiyani_tech में। तो व्यूवर्स जैसा कि आपने मेरे वीडियो का टाइटल देख ही लिया है कि एक Bridge Rectifier कैसे काम करता है, ठीक है, और इसके लिए क्या क्या चीज़ें required होती हैं। सबसे पहले हम डायग्राम पे जाते हैं। तो व्यूवर्स इस डायग्राम में मैं आपको बताता हूँ कि इसमें एक Transformer है हमारे पास, ठीक है, एक Transformer हो गया, उसके बाद 4 Diode हो गए। आजकल तो Diode एक कम्बिनेशन में मिलते हैं जिसे एसी और D.C में कन्वर्ट डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले ये होता था कि Bridge Rectifier के लिए 4 Diode होते हैं और 4 Diode को ऐसे सेट किया जाता है कि 2 सेट्स को अपोजिट, मीन्स कि फर्स्ट वाले से अपोजिट सेट किया जाता है, ठीक है। और ये इस तरह काम करते हैं कि देखें कि सबसे पहले हमारे पास जो Transformer है उसकी 2 आउटपुट, ठीक है, फेस एंड न्यूट्रल्स, और उसके दरमियान हम एक फ़िल्टर लगाते हैं, फ़िल्टर एज अ capacitor, जो कि पल्सेटिंग D.C को हमारे प्योर D.C में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो पल्सेटिंग D.C को कन्वर्ट करके ये प्योर D.C में जब कन्वर्ट करता है तो वो प्योर D.C हमारे आउटपुट सर्किट्स में मिलती है। तो ये जो फ़िल्टर है ये आफ्टर Diode लगता है, ठीक है, इसमें कंस्ट्रक्शन में आफ्टर Diode लगता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम Transformer को एसी सप्लाई के साथ लिंक करेंगे, ठीक है। तो लिंक करने के बाद जब उसकी आउटपुट पे हमें 12 वोल्ट जो भी हमने सेट किए होंगे, जितने भी Transformer जिस रेशो का होगा, तो जो हमें वोल्टेज आउटपुट मिलेंगे उसे हम डायरेक्टली Bridge Rectifier पे देंगे और Bridge Rectifier से हम आगे आउटपुट लेंगे, फिल्ट्रेशन सर्किट को देंगे और देन फिल्ट्रेशन सर्किट के बाद हम अपने पावर सिस्टम मीन्स कि जहाँ पे हमने यूटिलाइज़ करनी है पावर वहाँ पे देंगे। और यहाँ पे आप साइड पे देख रहे होंगे कि एक वेव्स चल रही हैं जो कि हमें ये शो कर रही हैं कि फर्स्ट हमारी जो D.C हमारी जनरेट हुई बनी वो हमारी पल्सेटिंग है, देन उसके बाद फिल्ट्रेशन के बाद हमारी क्या बनी, उसके बाद हमारी जो प्योर D.C हमारी बनी वो हमारी क्या वेव है, वो एक सीधी लाइंस में होती है, लेकिन फिर भी उसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ रह जाती हैं। और फिल्ट्रेशन लगाने का मकसद ये है कि उसमें जो पल्सेटिंग D.C होती है वो पल्सेटिंग D.C वो D.C होती है जिसमें कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज़ हमारी एसी की रह जाती है, जिसकी वजह से हमें वो प्योर D.C नहीं मिलती, उसमें कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज़ एसी की होती हैं। इस एसी को हम दूर करने के लिए हमारे पास एक फिल्ट्रेशन सर्किट होता है जो कि इसको रिमूव करके हमें प्योर D.C देता है। तो व्यूवर्स उम्मीद करता हूँ कि आपको ये छोटी सी वीडियो क्लियर हो गई होगी कि Bridge Rectifier कैसे काम करता है और किस मकसद के लिए यूज़ किया जाता है और क्या क्या चीज़ें इसमें यूज़ होती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो क्लियर हो गई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर कोई भी क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।